Hello students, welcome again on Edu Future. तो हम लोग पढ़ रहे हैं कौन सा टॉपिक, एटम एंड Molecules. और एटम ऑफ एंड Molecules के टॉपिक में मैंने आपको इसके पीछे बताया है एटम के बारे में कुछ कॉन्सेप्ट बता रहा था मैंने आपको, मैंने बताया आपको। और अब हमारे सामने जो टॉपिक होगा वो होगा Atomic mass. अब देखिए ये Atomic mass क्या चीज़ है। आपको याद होगा कि जॉन डाल्टन, जॉन डाल्टन है ना, डाल्टन ने एटम का कॉन्सेप्ट दिया था। साथ ही साथ law of conservation of mass भी आपको याद होगा, law of conservation of mass भी आपको याद होगा, even law of constant proportion भी आपको याद होगा, लॉ ऑफ कांस्टेंट और डेफिनेट प्रोपोर्शन भी याद होगा। ये सारे के सारे लॉ जो थे ना वो किस पर बेस्ड थे? ये सारे के सारे लॉ जो थे वो कहीं ना कहीं मास को फॉलो कर रहे थे। ये सब जो थे ना वो कहीं ना कहीं क्या फॉलो कर रहे थे, मास को फॉलो कर रहे थे। तो जब ये सारे के सारे मास को फॉलो कर रहे थे तो हम लोग के लिए ये जानना बड़ा ज़रूरी हो गया है कि आखिर ये मास है क्या। हम लोग जो मास बात कर रहे हैं वो Atomic mass क्या होता है। अब देखिए Atomic mass जो होता है उसमें आप एटम का मास निकालना, एटम, एटम का जो एब्सोल्यूट मास होता है, एटम का एब्सोल्यूट मास को आप डिटरमाइन नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि एटम काफ़ी छोटा होता है। ऐसा कोई तराजू बना ही नहीं कि जिससे आप एटम के मास को डिटरमाइन कर दो। तो एब्सोल्यूट मास तो हम नहीं निकाल सकते, लेकिन हम लोग इसका क्या निकाल सकते हैं, हम लोग इसका रिलेटिव मास निकाल सकते हैं। अब ये रिलेटिव मास क्या चीज़ है? देखो रिलेटिव मास कहने का मतलब होता है विथ रिस्पेक्ट टू। क्या मतलब होता है इसका? With respect to. अगर हमको एटम का मास निकालना है तो हम एटम का मास एटम के रिस्पेक्ट में निकालेंगे, है ना। तो ये ज़्यादा अच्छा तरीका है और ये सबसे ज़्यादा अच्छा साइंटिफिक तरीका भी इसी को कहते हैं हम लोग। अगर आपको किसी चीज़ का मास निकालना है तो सबसे अच्छा तरीका ये है कि उसी में से किसी एक चीज़ को आप स्टैंडर्ड मान लो और उसके रिस्पेक्ट में दूसरे का मास निकालो। तो यहाँ भी ये वही बात है कि ये मास कैसा मास होता है, तो ये मास रिलेटिव मास होता है। हम लोग एटम का जो मास निकालते हैं ना वो रिलेटिव मास निकालते हैं। अब ये रिलेटिव मास किसके रिस्पेक्ट में होता है, तो इसकी कुछ, कुछ विशेष बातें हैं वो जो मैं, वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन फिलहाल पहले आप देख रहे होगे यहाँ पे एक डेफिनेशन लिखा हुआ है, it is the relative mass of one atom of any element. किसी भी एलिमेंट के एक एटम का रिलेटिव मास है, किसके रिस्पेक्ट में है, with respect to one by twelve mass of C twelve atom.
कार्बन 12 होता है, ये आइसोटॉपिक फॉर्म है कार्बन का, कार्बन 12। तो कार्बन 12 का जो एक एटम होता है ना, उसके एक एटम के एक बटा बारहवें भाग के रिस्पेक्ट में जो किसी एटम का मास होता है ना, उसी को हम लोग बोलते हैं Atomic mass. और शुरुआती दौर में इनिशियली जो था ना, इनिशियली इस रिलेटिव मास को या इस Atomic mass को बोला जाता था Atomic mass यूनिट। इसको ए एम यू से रिप्रेजेंट किया जाता था। ये पहले की बात है, पहले किया जाता था ऐसा, लेकिन बाद में फिर आपको याद होगा मैंने एक चीज़ बताया था आई यू पी ए सी। तो आई यू पी ए सी के द्वारा इसमें कुछ अमेंडमेंट किया गया और इस Atomic mass यूनिट को बोला गया यूनिफाइड मास। इसको यूनिफाइड मास नाम दे दिया गया और जिसको स्मॉल you से रिप्रेजेंट किया जाता है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि आखिर सी ट्वेल्व का ही क्या कॉन्सेप्ट था, आखिर सी ट्वेल्व ही क्यों लाया गया था। एक्चुअली में शुरू में ये ऑक्सीजन के टर्म में बताया गया था, इनिशियली ये ऑक्सीजन के टर्म में बताया गया था, लेकिन बाद में इसको सी ट्वेल्व के रूप में बताया गया। तो अगर हम लोग law of, law of chemical combination से देखते हैं, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन से अगर आप इस चीज़ को देखिएगा ना, तो आपको देखिए क्या पता चलेगा। आपको ये पता चलेगा कि जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड के फॉर्मेशन में कार्बन का क्या होता है मास 12, और ऑक्सीजन का मास कितना होता है 16। तो अगर इसका रिस्पेक्ट निकालेंगे तो क्या निकलेगा थ्री इस टू फोर। अब ये थ्री इस टू फोर कहने का मतलब क्या होता है कि कार्बन जो है, carbon combine with oxygen, carbon क्या करता है ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करता है। कार्बन कंबाइन करता है ऑक्सीजन के साथ, कैसे कंबाइन करता है तो four by three times its mass, अपने मास का लगभग चार बटा तीन भाग से कंबाइन करता है, किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, है ना। तो ये जो कॉम्बिनेशन है ना, इसी कॉम्बिनेशन के रिस्पेक्ट में हम लोग ये law of combination of mass के रिस्पेक्ट में हम लोग रिलेटिव मास को यहाँ डिटरमाइन कर रहे हैं। इसी चीज़ को हम लोग ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसे आपके देखिएगा बुक में भी, बुक को फॉलो करिएगा आप, तो बुक में आप देखोगे क्या कि एक वाटरमेलन का एक कॉन्सेप्ट दिया गया है। जैसे मान लो ये वाटरमेलन है, अब ये वाटरमेलन के रेस्पेक्ट में हम लोग दूसरे फल का मान लो मास निकालना चाहते हैं। मान लो ये कोई दूसरा फल है, इसको मान लीजिए हम कोई दूसरा फल ले लेते हैं, मान लो इसको हम ले लेते हैं क्या, तो मैंगो ले लेते हैं। अब वाटरमेलन के रिस्पेक्ट में हमको, वाटरमेलन के रिस्पेक्ट में हमको मैंगो का मास निकालना है, कैसे निकलेगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम इस वाटरमेलन को कितने पार्ट में बांट देंगे? ट्वेल्व पार्ट में। अब देखिए ये ट्वेल्व पार्ट जो वाटरमेलन का बट गया ना, तो इसका जो एक पार्ट वाटरमेलन का है उसके रिस्पेक्ट में ये जो फ्रूट है ना, इसका मास क्या है। जब हम इस चीज़ को मापते हैं ना, तो इसी को हम लोग बोलते हैं क्या कि इस, अगर हम लोग यहाँ पे जैसे Atomic mass यूनिट बोले ना, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? फ्रूट मास यूनिट, क्योंकि हम फ्रूट के रिस्पेक्ट में निकाल रहे हैं। उसी तरह से ये होता है। इसको आप देखिएगा एनसीईआरटी में एफएमयू करके दिखाया गया है। तो जैसे ये है फ्रूट मास यूनिट, वैसे कि ये क्या है? Atomic mass यूनिट है। तो इस तरह से Atomic mass यूनिट को डिटरमाइन किया गया है। और Atomic mass यूनिट जो होता है वो हमेशा किसके रिस्पेक्ट में करेंगे? कार्बन ट्वेल्व के वन बाई ट्वेल्व मास के रिस्पेक्ट में करेंगे। अब इस मास को यहाँ पे मैंने कुछ एग्जाम्पल दे दिया है, जैसे हाइड्रोजन है तो इसका मास क्या है? वन है। ऑक्सीजन है तो इसका मास सिक्सटीन है, नाइट्रोजन है तो फोर्टीन है, कार्बन है तो ट्वेल्व है, सोडियम है तो क्या है? ट्वेंटी थ्री, एम जी है तो ट्वेंटी फोर है, सल्फर है तो थर्टी टू है, क्लोरीन है तो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है, कैल्शियम है तो फोर्टी है। इस तरह से अलग अलग मास ये बताया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि Atomic mass क्या होता है और Atomic mass यूनिट क्या होता है। साथ ही साथ इसी में आप एक टर्म देखिएगा, ग्राम Atomic mass भी आता है। क्या आता है? Gram atomic mass. ये ग्राम Atomic mass बड़ा आसान टर्म है, कुछ बहुत ज़्यादा टफ टर्म है नहीं। ग्राम Atomic mass का मतलब क्या होता है कि जब आप Atomic mass को ग्राम में रिप्रेजेंट करते हो, when, when atomic mass represented in the form of क्या? ग्राम। जब आप इसको ग्राम में रिप्रेजेंट करते हो ना, तो इसी को हम लोग बोलते हैं क्या? Gram atomic mass. जैसे मान लीजिए अगर हम हाइड्रोजन है तो इसको क्या बोलेंगे? वन ग्राम। ऑक्सीजन है तो सिक्सटीन ग्राम, फोर्टीन ग्राम, ट्वेल्व ग्राम, इस तरह से जब रिप्रेजेंट करेंगे ना तो इसी को हम लोग बोलेंगे ग्राम Atomic mass. तो इस तरह से आपने समझ लिया होगा कि Atomic mass क्या होता है। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं Molecules के बारे में। अब देखिए ये Molecules क्या चीज़ होता है। तो क्या लिखा हुआ है? Group of two और मोर एटम केमिकली बाउंडेड, है ना। जब दो या दो से ज़्यादा एटम केमिकली बाउंडेड होता है ना, तो उसको हम लोग Molecules के रूप में लेते हैं। ऐसे मॉलिक्यूल को डिफाइन आप ऐसे भी कर सकते हो, ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है कि the smallest particle of the compound which commonly, which commonly exist इन फ्री स्टेट, है ना, जो फ्रीली एग्जिस्ट करता है। यहाँ फ्री स्टेट लिखने की जरूरत नहीं है, smallest particle of the compound which commonly free exist, है ना, जो फ्रीली एग्जिस्ट करता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग मॉलिक्यूल बोलते हैं। अब मॉलिक्यूल में आप देख रहे होगे यहाँ पे दो टाइप का मॉलिक्यूल मैंने बताया है, एक है आइसो एटॉमिक मॉलिक्यूल और एक है हेटेरो एटॉमिक मॉलिक्यूल। ये आइसो, आइसो मतलब क्या होता है, सेम। आइसो का मतलब क्या होता है, सेम, मतलब ऐसा एटॉमिक मॉलिक्यूल, ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें सारे के सारे एटम सेम हो। अब जैसे देखो यहाँ लिखा हुआ भी सिमिलर एटम, जैसे ऑक्सीजन है तो क्या है, टू एटम ऑक्सीजन के मिलने से बना है, नाइट्रोजन है तो टू एटम नाइट्रोजन के मिलने से बना है, ओ थ्री है, ओजोन है तो थ्री एटम ऑक्सीजन के मिलने से बना है, क्लोरीन है तो दो एटम क्लोरीन। ये सब क्या है, आइसो एटॉमिक मॉलिक्यूल है। जबकि यहाँ पे आप देखिए, अगर मैं बात कर रहा हूँ किसका, वाटर का, एच टू ओ, तो एच टू ओ में क्या हो जाएगा, दो हाइड्रोजन का एटम है और एक क्या है, ऑक्सीजन का एटम है। यहाँ पे एन एच थ्री अमोनिया, क्या है ये, एक अमोनिया है और तीन हाइड्रोजन एटम है। उसी तरह से H two S O four है, सल्फ्यूरिक एसिड है, तो दो हाइड्रोजन है, एक सल्फर है और ऑक्सीजन कितना है, चार ऑक्सीजन है। कार्बन डाइऑक्साइड में देखते हैं तो ऑक्सीजन कितना है, दो, और कार्बन कितना है, एक। नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में देखते हैं नाइट्रोजन एक है और ऑक्सीजन कितना है, दो। तो ये अलग-अलग नंबर ऑफ Atoms जो होते हैं वो Molecules में बने हुए होते हैं। और ये ध्यान रखना है कि ये केमिकली एक दूसरे से जुड़े हुए होने चाहिए, क्योंकि मॉलिक्यूल जो होता है वो केमिकल कॉम्बिनेशन की वजह से होता है। अब साथ ही साथ यहाँ पे एक और चीज़ आप देख रहे होगे, यहाँ पे मैंने बताया है Atomicity के बारे में। Atomicity क्या होता है? The number of atom constituting a molecule called atomicity. जितने नंबर ऑफ एटम किसी Molecules के अंदर पाए जाते हैं उसी को हम लोग कहते हैं क्या, Atomicity. अब यहाँ पे अगर मैं बात कर रहा हूँ तो Atomicity का अगर मैं डाटा निकालूं क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का Atomicity कितना हो जाएगा, दो, नाइट्रोजन का Atomicity कितना हो जाएगा, दो, ओजोन का Atomicity कितना हो जाएगा, तीन, क्लोरीन का Atomicity कितना हो जाएगा, दो, क्योंकि दो क्लोरीन है। वाटर की Atomicity कितनी हो जाएगी, थ्री, देखो दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन। अमोनिया की Atomicity कितनी हो जाएगी, बिल्कुल फोर हो जाएगी। सल्फ्यूरिक एसिड की Atomicity कितनी हो जाएगी, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, बिल्कुल सेवन हो जाएगी। कार्बन डाइऑक्साइड की Atomicity कितनी हो जाएगी, थ्री, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की भी कितनी हो जाएगी, थ्री। तो इस तरह से हम लोग समझ रहे हैं कि Atomicity क्या होती है। तो मॉलिक्यूल और Atomicity, तो इस तरह से इसके बाद का जो टॉपिक हमारा होगा वो इससे आगे का टॉपिक होगा। फिलहाल हम लोग यहीं तक कवर कर रहे हैं इसको।